आप अपना बोया हुआ कोई भी चीज़ जब इस्तेमाल करते हैं ना तोड़ करके तो सच बताएँ बहुत आनंद आता है। तो मैंने भी देखिए धनिया बोया था और ये अभी तो इसमें फूल लगने लग गया है। तो इतना एकदम लग रहा फ्रेश फ्रेश ना, इसी में से तोड़ करके आज मैं अपनी रेसिपी के लिए लेकर जाऊंगी। हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ पनीर का डिफरेंट पराठा और एक उसके साथ में चटनी, जो कि आपको काफ़ी पसंद आएगी और टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आएगा। बनाना बहुत ही आसान है, तो आप इसे अपने लंच में, डिनर में कभी भी ट्राई कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है, पहले तो मैं चटनी बना लेती हूँ, जो कि मैं अपने गार्डन से तोड़ करके लेकर आई हूँ। धनिया पत्ता एकदम फ्रेश। तो अपनी चटनी के लिए मैंने लिया है मूली। तो मूली को मैं धो करके ले आई हूँ और थोड़ा सा ऊपर का छिलका मैंने नाइफ़ की हेल्प से थोड़ा सा निकाल दिया है हल्का हल्का। और अब इसके छोटे छोटे पीसेस मैंने काट लिए हैं और इसमें ले लिया है दो हरी मिर्च। तो तीखा आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। और थोड़ा सा ले लिया है मूली का पत्ता, जो ऊपर थोड़ा सा कोमल कोमल सा पत्ता होता है ना, वही वाला पत्ता मैंने ले लिया है। सारी चीज़ों को पहले तो अच्छे से धो लीजिए और फिर ले लिया है छः सात कली लहसुन और थोड़ा सा धनिया पत्ता ले लिया है एक मुट्ठी, और एक टमाटर ले लिया है और इसे भी मैं काट लेती हूँ। टमाटर जब आप काट रहे हैं तो इसके बीच में जो ये थोड़ा सा हार्ड होता है ना, इसको मैं बार-बार मैंने अपने वीडियो में बताया है आपको कि इसे आप निकाल दीजिए, क्योंकि ये डाइजेस्ट नहीं हो पाता है, तो इसलिए इसे आप निकाल दीजिए। और ये पकता भी नहीं है, आप देखेंगे जल्दी, तो इसलिए इस चीज़ को, पार्ट को आप निकाल दीजिए। और अब इसमें डाल लेते हैं नमक और बस पानी वानी आपको डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि टमाटर में भी पानी है और मूली में भी पानी है, तो इसमें आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो पहले एक बार आप चलाइए, इसे थोड़ा सा रुक रुक करके चलाइए और रुक रुक कर चलाएँगे तो ये अच्छी तरह पिस जाएगा।
इसे पीस लेते हैं पहले।
ये देखिए।
पहले बिना पानी का ही हमारा चटनी बिल्कुल तैयार हो गया है। बहुत ही स्वादिष्ट ये चटनी होती है। आप इसे पूरी पराठे, रोटी, चावल किसी भी चीज़ के साथ में ले सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे अपने सैंडविच पे भी लगा कर खा सकते हैं, उस पर भी ये बहुत अच्छा लगता है। थोड़ा सा इसमें डाल लेते हैं कच्चा सरसों तेल, तो ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, लेकिन आप डाल कर देखिएगा चटनी का स्वाद बिल्कुल अलग हो जाता है। आप तड़का लगाते हैं होंगे चटनी में, लेकिन हमारे यहाँ ज़्यादातर सरसों तेल कच्चा ही इस्तेमाल किया जाता है चटनी में।
तो चटनी बन करके हमारी रेडी हो गई है। चलिए चटनी को साइड करते हैं और इसके साथ बनाने के लिए, खाने के लिए पराठा बना लेते हैं। तो मैंने लिया है छोटा टुकड़ा पनीर का, तो उसे अच्छी तरह मैश कर लेते हैं पहले। हाथों से आप अच्छी तरह इसे क्रम्बल कर लीजिए। तो पहले अगर आपने पानी में डाल कर रखा है ना, तो इसे कॉटन के कपड़े से पहले अच्छी तरह बिल्कुल दबा दबा करके पोंछ दीजिए, तब आप इसमें इस्तेमाल कीजिएगा इसे। इसमें डाल लिया है प्याज, धनिया पत्ता। धनिया पत्ता मैंने छोटा छोटा हरी मिर्च भी एक काट लिया है, आप चाहें तो डालें वरना स्किप कर दें। लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला और स्वाद अनुसार नमक। बस मैंने इस पराठे में इतना ही डाला है। और भी आप कुछ डालना चाहते हैं अगर कोई मसाला तो डाल सकते हैं, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा किसी मसाले की आपको ज़रूरत नहीं है। आप इसे इतना ही डालकर बनाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। तो ये हमने मिक्स कर लिया है। चलिए इसको साइड करके रख लेते हैं और लगा लेते हैं अपने पराठा बनाने के लिए आटा। तो आटा आप थोड़ा सा ना पराठे के लिए सॉफ्ट ही लगाइए, क्योंकि पराठे के लिए सॉफ्ट आटा लगाने पे पराठा भी हमारा काफ़ी सॉफ्ट होता है। अगर आप थोड़ा सा हार्ड लगा लीजिए तो पराठा फट भी जाता है और सॉफ्ट भी नहीं बनता है। तो इसलिए पराठे के लिए जब भी आटा लगाएं तो थोड़ा सॉफ्ट लगाएं। आप चाहें तो इसमें एक चम्मच घी डाल लें थोड़ा सा मेल्ट करके, तो उससे आपका पराठा काफ़ी टेस्टी बनता है। तो इसे ढक करके आटे को लगा करके 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए, इससे भी आपका पराठा ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। और अब चलिए इसको फील कर लेते हैं। तो आज जो पराठा हम बना रहे हैं ना, वो थोड़ा सा डिफरेंट तरीके का है। तो आप ये मत सोचिएगा कि इसे बनाना मुश्किल है, बिल्कुल इसको बनाना मुश्किल नहीं है। तो इसके लिए बड़ी सी एक लोई लिया है और लोई लेकर के इसकी बड़ी सी पहले एक रोटी बेल लेते हैं। तो रोटी थोड़ा सा बड़ा ही इसका बनाना है और ज़्यादा पतला मत कीजिएगा, लेकिन रोटी आप थोड़ी बड़ी बनाइएगा। लोई से थोड़ा सा नॉर्मल जो पराठा बनाते हैं उससे आप थोड़ा बड़ा लीजिएगा। और इस तरह मैंने कट लगा लिया है इसमें। और आप देखिए यहाँ पे एक चम्मच डाल लिया है और यहाँ इस तरह फोल्ड कर लिया है। अब फिर दूसरे वाले पोर्शन में डाल लिया है एक चम्मच फीलिंग और इसे भी इस तरह फोल्ड कर लिया है। तो ये तह दर तर तह पराठा आपका बनेगा। बिल्कुल आप देखेंगे परत बहुत अच्छी इसमें बनेगी और ये इस तरह फोल्ड कर लिया है। अब एक तरफ से उठा करके सेंटर वाले पे और फिर इस तरह दूसरे पोर्शन पे रख के इसे अच्छी तरह एकदम हल्के हल्के हाथों से पहले फैला लीजिए। इससे ना आपकी बहुत सारी फीलिंग इसमें आ जाती है और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट पराठा बन करके तैयार होता है। और अब हल्के हल्के हाथों से आप इसे बेल लीजिए क्योंकि इसमें फीलिंग बहुत ज़्यादा है। तो सारे तह में हमने इसमें फीलिंग दी है। तो आप इस पराठे को क्या नाम देंगे? मैंने तो इसे तह दर तह पराठा नाम दिया है। और इस तरह बेल लीजिए। तो बहुत ज़्यादा पतला आपको नहीं करना है। जिस तरह का थोड़ा पराठा मोटा होता है ना, उसी तरह आप इसे हल्का सा मोटा ही रखिए। और बस तवे पर डाल करके, और आप चाहें तो घी के साथ सेक लें या फिर आप चाहें तो रिफाइंड से सेक लें। स्वाद आप किसी से भी सेकेंगे, पराठे का स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आप घी खाते हैं तो घी के साथ बनाएंगे, फिर तो इसका लाजवाब टेस्ट आएगा। और मैंने अपने पराठे को दोनों तरफ से अच्छी तरह उलट पलट करके सेक लिया है। और आप चलिए सर्व करते हैं। आपको ये मेरे पराठे की रेसिपी कैसी लगी? आपको अगर थोड़ी सी भी मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ एक लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं फ्रेंड्स तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। तो चलिए पराठा तो तैयार हो गया है, चलिए टेस्ट करके देखते हैं पराठे का स्वाद कैसा है। इसमें बहुत ज़्यादा हमने कुछ भी स्पाइस वगैरह नहीं डाला है। नॉर्मल प्याज, हरी मिर्च, धनिया पत्ता, चटपटे के लिए चाट मसाला, और यहाँ मैंने आलू और हरे वाले प्याज की भुजिया बनाई है और चटनी। बस इससे ज़्यादा इस पराठे में और किसी चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं है। तो ले लेते हैं अपना पराठा और देख करके मुंह में आपके पानी आ रहा होगा, मेरे तो आ रहा है। तो चलिए चलते हैं लेकर के खाने के टेबल पे। तो मिलेंगे फिर अगली बार अगली रेसिपी में। तब तक के लिए take care and bye bye.